पिट्टाइम टिवी लगा देता है रस्मी का अचानक जर्क से थोड़ा अन्बैलंस हो जाता है और सामने वाली सीट पर आके टक्रा जाता है वो ड्राइवर से कहता है क्या हुआ ड्राइवर गारी ऐसे अचानक क्यों रोक दिया ड्राइवर थोड़ा घबरा कर बोलता है मैडम वो कोई गारी के आ लगता है उसे चोट लगा है वाट इतना कहते ही रश्मिका कार के अंदर से तुरंत बाहर आ जाता है रश्मिका कार के नीचे एक आदमी को बेहोशी के हालाद में पाता है उस आदमी को देखकर वो थोड़ा हैरान हो जाती है वो जल्दी से उसे उठाकर कार में बिठा लेता और सीधा घर में जाने के लिए ड्राइवर को बोलता है कार्ट चलने लगती है पीछे वाली सीट पर वो बेहुश आदमी रस्मिका के गोद में सर रखे सोया हुआ होता है और रस्मिका उसे मायूस नजरों से घूटता है जैसे वो कोई अपनी यादों में खोच वाता है रस्मिका को याद आता है वो दिन जब उसके मम्मी पापा की एक एकसिडेंट में मौत हो चुकी होती है उसके भैया भावी जो शादी करके बाहर अलग रहते थे वो भी अचानक अपने घर में रहने आ गये थे रस्मिका का बहुत खयाल रख रहे थे रस्मिका को उसका भाई उसका भावी काफी खुश रखने लगे थे एक दिन रश्मिका अपने रूम में सो रही होती है और अच्छानक उसे अपने उपर एक साप दिखता है वो साप साप चिलाती हुए बाहर आता है लेकिन जब सब कोई घर में जाता है वहाँ कोई भी साप नहीं दिखाई देता है रश्मिका बार बार बोलती है रस्मिका देखो, तुम खुद देखो, यहाँ पर कोई शाप नहीं है, सायद तुमने कोई बुरा सपना देखा होगा। कोई भी रस्मिका की बात बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता है। कभी रस्मिका के दुबटे को खीचने लगता है, तो कभी रस्मिका को इधर उधर हाथ लगाने लगता है। रस्मिका अपने भाई और भावी को आवाज लगाता है, लेकिन कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आता है। रस्मिका गुष्टे से पूचती है, कौन हो तुम और मेरी कमरे में कैसे घुच गए? अगर तुम अभी यहाँ से बाहर नहीं निकले तो मैं पुलिस को बुलाओंगी या फिर इस खिर्की से कूट कर अपना जान दे दूँगी। ये सुनकर वो अजनबी लर्का वहाँ से चला जाता है। हमें जरूर पता चलता, लेकिन हमने तो ऐसा कुछ भी नहीं सुनाए दिया और देखा भी नहीं। कोई अजनबी लर्का अंदर आता हुआ हमें दिखाई नहीं दिया। बलके मैं तो दो बार आई थी तुमें देखने के लिए, तुम अच्छे से आराम से सो रही थी। रश्मिका ये सुनकर बहुत हैरान हो जाती है। तभी रश्मिका का भाई उसे बूलता है। रश्मिका मेरी बहन, तुने जरूर कोई सपना देखा होगा, आज कल तु परशान भी तो कितना होने लगी है। तु बोल, तु बोल तो मैं कुछ ऐसा कर दूँगा, तेरे लिए डॉक्टर लाओ क्या। रश्मिका नामे सरहिलाती हुए वहाँ से उपर अपने रूम में चली जाती है। रश्मिका अपने मम्मी पापा की फोटों से बात करती है। पापा, मम्मी, क्या सच में मैं सबना देख रही थी? या मैं पागल हो रही हूँ? ये मेरे साथ क्या हो रहा है पापा? तब ही उसके मुबाइल पर उसके दोस्त का कॉल आता है। रश्मिका फोन पर अपनी दोस्त को सारी बाते बताता है। उसका दोस्त उसे प्यार से समझाता है की? देख रश्मी मुझे लगता है ये सब तेरे ज्यादा स्ट्रेस लेने के वज़े से हो रहा है शायद तु अपने मम्मी पापा के साथ हुए हादसे को अभी तक भुला नहीं पाई है मेरी बात मान और तु अपना पूरा ध्यान तु अपने परहाई में लगा दे तुछ दिन में तेरे इंटरंशिप भी पूरा हो जाएगा फिर तुझे आसानी से कोई अच्छी जोब भी मिल जाएगी तेरे मन में ये सब बातों से हटकर दूसरी जगे जा रही है रश्मीका को अपनी दोस्की बात ठीक लगने लगती है दूसरे दिन से ही रश्मीका अपना पूरा ध्यान अपनी परहाई पर देती है उसकी इस बात से उसकी भैया भावी बहुत ही खुश होते है लेकिन पिछले कुछ दिनों से रश्मीका नोटिस कर रही होती है कि कोई उसका पीछा कर रहा है एक दिन रश्मिका कॉलिट से घर आ रही होती है तभी रस्ते में उसकी स्कूटी खराब हो जाती है रश्मिका इधर उधर देखती है लेकिन आस पास कोई भी इंसान नहीं दिखाई देता है तभी रश्मिका दीखती है कि सामने एक बाइक खरा है और उस बाइक के पास वही लर्का खरा है जो उस दिन रश्मिका के घर में आया था जबर्दस्ती वो लर्का थीरे थीरे अपने चेहरे से रुमाल हटा रहा था रश्मिका को अब ये एहसास हो गया था कि ये वही लर्का है जो उस दिन उसके घर में जोर जबर्दस्ती से घुस गया था रश्मिका तेज तेज चलने लगी थी और वो लर्का भी रश्मिका की तरफ जोर जोर से आने लगा था रश्मिका बहुत ही डर गई थी घब्रा गई थी रश्मिका ऐसे ही चिलाती हुई अपने घर पहुच जाता है और किचन में जाकर चाकु लेकर बाहर आ जाता है लेकिन उसे कोई भी वहां नहीं दिखाई देता है और वो जोर जोर से चिलाने लगती है आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी आज मैं तुझे मार डालूंगी तेरा खून कर दूंगी तब तक वहाँ पर आसपास के लोग भी आकर जमा हो गये थे रश्मिका को देखने लगे थे अंदर से उसका भाई भावी भी उसकी आवाज सुनकर बाहर आ चाते है लेकिन वो लड़का तब तक वहाँ से जा चुका था रश्मिका का भावी रश्मिका को शांत करता है और धीरी धीरे उसका हाथ पकर कर उसे अंदर लेकर आते है कुछ देर बाद जब रश्मिका की आँखे खुलती है तो वो उटकर बाहर जाने लगती है लेकिन दरवाजा अंदर से बंद हुआ होता है रश्मिका दरवाजा पीटती है और जोर जोर से आवाज लगाता है लेकिन कोई भी नहीं आता है दरवाजा खोलने के लिए वो देखती है कि उसके भाई भाबी फैमिली वाले एक लॉयर के साथ कुछ बात कर रहे होते है उसे सुनाई देता है कि सब लोग उसे पागल खाने भेजना चाते है रश्मिका ये सुनकर गुसे से बौकला जाता है और चिलाते हुए बोलता है कोई भी रश्मिका की बात पर ध्यान नहीं देता है तब ही वहां रश्मिका को ले जाने के लिए पागल खाने से चार लोग आ जाते है और जबदस्ती रश्मिका को उठा कर पागल खाने भेज देते है जाती जाते रश्मिका देखती है उसकी भावी उसे लड़की के कंधे पर हाथ रखे हुए खरी है जो लड़का उसे परिशान कर रहा था वो अपनी भावी की तरफ दीखता है जो थोरा सा मस्कुरा रहा था उसे अपनी भावी और भावी की चाल की बारे में समझ आ चुका था कार के जार्ट से रश्मिका प्रेजन दिनों में वापस आ गई थी वो कार एक आली शान बंगली की बाहर आकर रुख गय थी उस आदमी को ले जाकर रश्मिका ने अपने कमरे में सुला दिया था तब ही वहाँ और भी नौकर चाकर आ गय थी फिर एक डॉक्टर को भी बुलाया गय था डॉक्टर आकर उस आदमी का चेक अप करके उसको इंग्जेक्शन दिया और कुछ दवाई रश्मिका को लाने के लिए बोलता है कुछ देर बाद उस आदमी को खोश आ जाता है वो अचानक आँखे खोल कर देखती है कि रश्मिका उसके शामने बैठी हुई है वो हैरानी से उसकी तरफ देखते है रश्मिका उसके पास जाकर उसे बोलता है भाईया आपका ये हालात कैसे हुआ और भावी कहा है पूरे छे साल बाद आपको देख रहे हूँ लगता ही नहीं कि ये आप है ये कैसी हालात बना लिया आपनी उसका भाई बेट से उठकर रश्मिका से माफी मांगती हुई बोलता है सब कुछ बरबाद हो गया रश्मि सब खतम हो गया और ये सब मेरे ही बुरे कर्मों की सजा है मुझे मालूम है ये सब मेरे ही पापों की सजा है मैंने प्रापर्टी की लालाच में उस कमेनी औरत की बातों में आकर उसका और उसका भाई का साथ दिया और अपने ही बेहन को अपने ही फूल सी नाजुक सी बेहन को पागल खाने में डाल दिया था रश्मी का एक गहरी सांस लेता है और कहता है जर्म तो आप लोगों नहीं किया है जिसे मैं चाकर भी भूल नहीं सकती पर फिर भी मुझे आप से कोई शिकायत नहीं है शायद ये मेरी किस्मत में लिखा था आप ये बताईए भाबी कहा है कैसी है और आपके ये हालात कैसे जो लड़का तुझे परेशान किया करता था दरासल वो तेरे भाबी का सोतेला भाई था उसे तेरी भाबी नहीं बुलाया था तुझे पागल सबित करने के लिए और जब सारी प्रॉपाटी बेचकर हम तिनों विदेश जा रहे थे तब वो लड़का मुझे और अपने ब भाबी अपने माईके में रहती है और मैं काम के तलाश में एक सहर से दुसरे सहर भटकता रहता हूँ रश्मिका मुझे माफ कर सकती है लेकिन उपरवाला और ममी पापा की बद्दुआ मुझे कभी माफ नहीं करेंगी वे काम ही ऐसा किया है जिसको कोई माफ नहीं कर सकता ममी पापा ने तुझे कितना प्यार से पाला था और उनके जाते ही मैंने क्या किया आज मुझे अपने सोच पर शरम आता है लेकिन मैं जानता हूँ कि मैं चाहा कर भी कुछ भी बदल नहीं सकता वैसे मैं ये पूछने का हक तो खो दिया फिर भी मैं पूछना चाहता हूँ कि कैसे हुआ ये सब और ये घर किसका है मैंने क्या तेरी गाड़ी से टकराया था हाँ अब मेरे ही कार से टकराये थे और ये घर भी मेरा ही है पागल खाने में रहते हुए धीरे धीरे सभी डॉक्टर को ये मालूम चल गया था कि मैं पागल नहीं हूँ फिर एक दिन हॉस्पिटल के जो ओनर है उनका बैंक एकाउंट किसे ने हैक कर लिया था जब ये बात मुझे मालूम चला तो मैं अपने गाड़ से कहा कि मैं ये ठीक कर सकती हूँ ये बात सुनकर वो ओनर मुझे अपने आफिस में बुलाए मैंने उनका एकाउंट पूरी तरह से ठीक कर दिया उनका पैसा भी उन्हें वापस मिल गया उस दिन उन्हें बिश्वास हो गया कि मैं एक दम नौर्मल लर्की हो फिर उन्होंने ही मुझे पागल खाने से सारी जिन्दकी के लिए आजाद कर दिया एक अच्छी कॉमपनी में अच्छा सा जॉब दिया बस यही है मेरी कहानी रश्मिका का भाई एक बार फिर से अपने दोनों हाथ जोर कर माफी मांगते है रश्मिका कहती है अब दवाईया खा लीजिए और आराम कर लीजिए आपको काफी आराम की जरूरत है मॉर्निंग में रश्मिका का भाई नीन से जाकता है तो उसके सामने एक नौकर खरा होता है वो एक चेक उसके भाई के हाथ में दे कर बोलता है मैडम नहीं आपके लिए दिया है और आपको अगर और भी कुछ चाहिए तो मैडम वो भी दे सकते है और हाँ मैडम एक महिने के लिए विदेश गई है रश्मिका का भाई ये सुनकर हैरान हो जाता है वो कापते हुए हाथों से वो चेक लेता है जिसके साथ एक चिठी भी होती है चिठी खोलकर वो देखता है जिसमें रश्मिका ने लिखा था भाईया मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है आपने भावी ने मेरी साथ जो किया है उसके कारण भाई बेहन के रिस्ती से मेरा भरोशा ही उठ गया है जिसे वापस आने में थोड़ा समय लगेगा मैंने आपके लिए कुछ पैशा लिख दिया है और भी जरूरत परेगी तो मैं जरूर दूँगी नीचे एक कार है जिसमें एक छोटी से घर का कागसाद है जो मैंने आपके नाम कर दिया है और उस लड़के के बारे में भी मैंने पुलिस कम्प्रीन कर दी है वो जरूर पक्रा जाएगा और उसे जरूर्म की सजा जरूर मिलेगी और भीया मम्मी पापा की आत्मा कभी आपके लिए बद्दुआ नहीं करेंगी क्योंकि मा बाप कभी भी अपनी बच्चों के बारे में बुरा नहीं सोच सकती है अच्छा चलती हूँ अगर सब कुछ भुला पाई तो वापस आउंगी और नहीं तो विदेश में ही बस चाऊंगी